नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज जया एकादशी के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें एक चीज, मां लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, माघ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को जया एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस बार जया एकादशी का व्रत आज 12 फरवरी दिन शनिवार को रखा जाएगा। जया एकादशी के व्रत करने और भगवान विष्णु जी के विधि विधान से पूजा करने से व्यक्ति को भूत प्रेत प्रेत पिशाच योनि से मुक्ति मिलती है और इस दिन झाड़ू का प्रयोग करके आप अपने जीवन में धन लाभ कमा सकते हैं, माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकते हैं। आज जया एकादशी के दिन झाड़ू का एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। अगर आप झाड़ू के नीचे रात सोने से पहले चुपके से दबा दें एक चीज, फिर देखिए कैसे माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में बरसती है। झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू सीधे तौर से मां लक्ष्मी जी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं और झाड़ू कैसे रखें, कब खरीदें, कब फेंकें और झाड़ू के नीचे आज जया एकादशी के दिन क्या ऐसी चीज दबा के रख दें रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियां इकट्ठी हो जाए और सारी परेशानियां दूर हो जाए। आइए जानते हैं इसके बारे में, क्योंकि झाड़ू जो है वो माता लक्ष्मी जी का प्रतीक है और दरिद्रता रूपी परेशानी को घर से बाहर कर बाहर निकाल देती है, भगा देती है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकता है। वैसे झाड़ू का माता लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और इसमें वास भी होता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग करते हैं झाड़ू का, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीजें बहुत मायने रखती है। तो आज हम कुछ खास बात बताएंगे झाड़ू को लेकर। अगर छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखें तो घर से कलह क्लेश खत्म हो जाएंगे और घर में माता लक्ष्मी जी का वास होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज्यादा है। खासकर एकादशी के दिन बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता अपने एक हाथ में झाड़ू लिए हुए रहती हैं और इसीलिए झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से कुछ समय में खास अगर बातों का ध्यान दिया जाए इस दिन तो विशेष लाभ होता है। और इन बातों का विशेष रूप से ध्यान देना भी आवश्यक है। जैसा कि अगर आपको पता होना चाहिए कि सूर्यास्त होने के बाद आपको एकादशी के दिन कभी भी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। और चूंकि आज जया एकादशी का महापर्व भी मनाया जा रहा है, आज जया एकादशी का महापर्व है, इसलिए आज एकादशी के दिन आप सूर्यास्त के बाद झाड़ू बिल्कुल ना लगाएं। मानता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं। और दूसरी तरफ आज झाड़ू तो क्या पोछा, यानी कि आपको सूर्यास्त के बाद पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। देखिए, जब शाम हो जाए, रात हो जाए तो आपको घर में पोछा वगैरह झाड़ू वगैरह नहीं लगाना चाहिए। और अगर आपने लगा ही लिया है, बहुत जरूरी है, तो कूड़ा मत फेंकिएगा बाहर, नहीं तो माता लक्ष्मी जी बाहर चली जाती हैं दूसरे के घर में। ज्योतिष की माने तो हमेशा एक ही जगह पर झाड़ू को रखने की व्यवस्था करें, कहीं पर भी इधर उधर ना रखें, एक ही जगह पर रखने की व्यवस्था करें।
ऐसा ना करें, वरना घर में जो आपका धन है वो आगमन प्रभावित होता है। घर से आर्थिक परेशानियों से आपको गुजरना पड़ सकता है। तो झाड़ू को जहां तहां ना रखें। और झाड़ू अगर आप आज एकादशी के दिन सपने में देखते हैं, आज जया एकादशी के दिन अगर आप सपने में देखते हैं झाड़ू, तो आर्थिक नुकसान आपको नहीं होगा बल्कि लाभ होगा, क्योंकि माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी। झाड़ू एक तो वैसे भी माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, उसमें वास होता है। और अगर आप आज जया एकादशी के दिन झाड़ू सपने में देख लेते हैं तो ये आपको आर्थिक लाभ की ओर इशारा करता है। हालांकि बाकी दिन अगर आप देखते हैं तब नुकसान होता है। तब आप क्या करेंगे, अगर आपको बाकी दिनों में अगर आपने देख लिया तो गाय को सुना दे, किसी पौधे को सुना दें, तो इससे आपको लाभ होगा, स्वप्न का दुष्प्रभाव खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपने आज देखा है, यानी कि आज जया एकादशी के दिन देख लेते हैं, तो इससे आर्थिक संपन्नता बढ़ती है। और मान लीजिए आपके घर में कुछ समय से झाड़ू, जैसे कि साल छः महीने भर हो गए घर में झाड़ू पड़े हुए हैं, खराब नहीं हुए हैं, आपको लगता है खराब नहीं हुए हैं, पुराना झाड़ू है और आप फेंकना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन फेंक दीजिए। आज के दिन, आज चूंकि शनिवार का दिन है, शनिवार के दिन विशेष रूप से नई झाड़ू का प्रयोग भी करना चाहिए और आपको नई झाड़ू फेंक भी देनी चाहिए। और आज एकादशी भी है और शनिवार का दुर्लभ शुभ संयोग भी बन रहा है। तो इससे क्या होगा कि पुराने झाड़ू जो आपने रखा हुआ है, इससे निगेटिविटी बढ़ती है घर में। ज्यादा पुराना झाड़ू यूज नहीं करना चाहिए, ना ही टूटा फूटा हुआ झाड़ू रखना चाहिए। इससे क्या होता है कि जब आप झाड़ू लगाएंगे तब टूट टूट कर झाड़ू गिरेगा, तो जो जीवन की धन की परेशानियों को बढ़ा देगा। पुराने झाड़ू को घर से बिल्कुल भी आप यानी कि ना रखें और इसे आज ही एकादशी और चूंकि आज शनिवार का दिन है तो इसे आप बाहर कर दीजिए और नई झाड़ू आज के दिन आप यूज करिए। शनिवार के दिन नई झाड़ू यूज करना चाहिए, चूंकि आज एकादशी का महापर्व ही है। तो आज शनिवार के दिन आप शुरू कर सकते हैं नई झाड़ू से, तो जीवन में धन आएगा, खुशियां आएंगी। जिस तरह से आप अपने घर में धन को छुपा कर रखते हैं, उसी प्रकार से झाड़ू को भी आप अपने घर में छुपा कर रखिए, किसी की नजर ना लगे, या फिर आप ढक कर रखिए, लोगों की नजरों से बचाइए, बाहरी लोगों की नजरों से। ऐसी व्यवस्था करना चाहिए कि आप कहीं पर व्यवस्थित रखिए। भूल कर भी खुले आंगन, खुले आसमान के नीचे झाड़ू ना रखें, वरना जीवन में परेशानियां तो आएंगी ही, क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे रखेंगे झाड़ू को तो कष्ट जीवन में बढ़ेगा। ऐसा ना करें। झाड़ू को जब भी अपने घर में रखें हमेशा ही ढक कर रखें। और झाड़ू के रखने की जो दिशा होती है उत्तर पश्चिम की दिशा, तो आप उसी दिशा में रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात, जब आप झाड़ू लगाते हैं, कभी कभी क्या होता है कि आपके घर में बच्चे झूठ इधर उधर कर देते हैं और फिर तुरंत झाड़ू लगा देते हैं। ऐसा ना करें, पहले आप जल का छिड़काव करें, पानी के छिड़काव करें, फिर आप झाड़ू लगाएं। अब चूंकि आज जया एकादशी का महापर्व मनाया जा रहा है, आज 12 फरवरी जया एकादशी का दिन है, तो आज रात सोने से पहले ऐसी क्या चीज दबा दे झाड़ू के नीचे कि माता लक्ष्मी जी दौड़ी चली आए। आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप कुछ रखे या न रखे, एक रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का आप झाड़ू के नीचे चुपके से दबा के रख दें तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में हमेशा बरसती रहेगी, धन की कमी कभी नहीं होगी। या फिर आप रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप कुछ रखे न रखें, धनिया, साबुत धनिया रख दें। साबुत धनिया, चूंकि धनिया में माता लक्ष्मी का वास होता है और झाड़ू में भी माता लक्ष्मी का वास होता है, तो ये चीजें रख दें। या फिर आप चाहें तो रात सोने से पहले, आज जया एकादशी के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप कुछ रखे न रखे, लौंग इलायची रख दें तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। और आप बाद में इसे अगले दिन चाहें तो किसी जलाशय में या फिर किसी पीपल के वृक्ष वगैरह में डाल दें, जो आपने नीचे दबा के रखे हैं इसे वहीं पर रख दें। रात सोने से पहले आप एक मोर का पंख जरूर आप दबा के रख दें झाड़ू के नीचे, तो विशेष लाभ होता है। धन आते हैं, धन आगमन के स्रोत बढ़ते हैं, माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप काली मिर्च रख दें तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। या फिर आप चाहें तो कौड़ी अगर है, कौड़ी भी माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती है, तो रात सोने से पहले आज जया एकादशी के दिन आप झाड़ू के नीचे कौड़ी रख दें तो विशेष लाभ होता है। या फिर आप चाहें तो हल्दी की गांठ वाली हल्दी जो होती है उसे आप झाड़ू के नीचे रख दें तो आपके मनचाहे लाभ होते हैं। संतान, वैवाहिक जीवन, हर प्रकार की खुशियां बरसती, माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में बरसती रहती है। आप कुछ रखें या ना रखें, रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप यानी कि खासकर लौंग इलायची और एक रुपए का सिक्का तो जरूर रख दीजिए और एक सुपारी भी रख दीजिए। आपके घर में चारों दिशाओं से पैसा आएगा। माता लक्ष्मी कृपा से स्थिर वास होगा। माँ लक्ष्मी जी आपके घर में धन धान से भर देंगी आपका घर हमेशा धन का धन के स्रोत बनते रहेंगे। तो दोस्तों रात सोने से पहले इनमें से आप कोई भी चीज़ रख दे तो विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।